नमस्कार, स्वागत है आपका India News InKhabar में और मैं हूं manoj kumar। कश्‍मीर का संवैधानिक दर्जा बदलने के बाद पाकिस्तान की स्थिति ऐसी हो गई है कि उसकी बेबसी वहां के नेताओं के बयानों से साफ तौर पे देखा और समझा जा सकता है। चूँकि विश्व बिरादरी के सामने जो इमरान खान सरकार है वो नाकाम तो हो ही चुकी है, अब घरेलू मोर्चे पे भी उसे काफ़ी आलोचनाओं का सामना करना पड़ रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन Bilawal Bhutto जरदारी ने इमरान खान पे हमला बोलते हुए कहा है कि कहाँ पाकिस्तान की पॉलिसी हुआ करती थी कि किस प्रकार से हम जम्मू कश्‍मीर के साथ साथ श्रीनगर पे हम कब्जा करेंगे और उसे पाकिस्तान में मिलाएंगे, और कहाँ भी स्थिति ऐसी हो गई है कि मुजफ्फराबाद को बचाना भी मुश्किल हो गया है। यानी सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर, ये आरोप लगाया है Bilawal Bhutto ने। हालांकि जो विपक्षी पार्टियां हैं इमरान खान को लेकर इस तरह के मुखर आरोप हमेशा लगाती रही हैं। तो Bilawal Bhutto ने कहा है कि जो सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर हैं और जो उनके सेलेक्टर्स हैं यानी सेना, इसको जवाब देना होगा पाकिस्तान की आवाम को कि आखिर ऐसा क्या हुआ, कश्‍मीर नीति को लेकर पाकिस्तान सरकार का रुख क्या है कि कश्‍मीर हमारे हाथ से चला गया। और कश्‍मीर तो चला ही गया, अब उसकी तो खैर चर्चा ही छोड़िए, अब तो आज़ाद कश्‍मीर यानी भारत जिसे पाक अधिकृत कश्‍मीर कहता है, PoK कहता है, और उसकी राजधानी मुजफ्फराबाद, उसे बचाना मुश्किल हो गया है। Bilawal Bhutto ने यह बयान दिया है। Bilawal Bhutto बेनज़ीर भुट्टो के बेटे हैं। आसिफ अली जरदारी उनके पिताजी पाकिस्तान के राष्ट्रपति भी रह चुके हैं और फिलहाल वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं बिलावल अली भुट्टो। और भी कई आरोप लगाया है। उन्होंने कहा है कि अब देश के सामने ये बात साफ हो गई है कि इमरान खान सरकार जितनी नाकाम साबित हुई है, पहले की कोई हुकूमत इतनी नाकाम नहीं हुई। उन्होंने पूछा है इमरान खान से कि आपने लोकतंत्र के साथ जो किया उसे हमने बर्दाश्त कर लिया, आपने अर्थव्यवस्था तबाह कर दी, हमने वो भी सहन कर लिया, आप सोते रहे और जब जागे तो विरोधियों को दबाने के लिए आप सोते रहे और मोदी ने कश्‍मीर छीन लिया। पहले हमारी कश्‍मीर पॉलिसी क्या होती थी, हम प्लान बनाते थे कि श्रीनगर कैसे हथियाएंगे, और अब ये सोचना पड़ रहा है कि हम मुजफ्फराबाद को कैसे बचाएंगे। और भुट्टो ने कहा कि क्या है हमारी फॉरेन पॉलिसी, क्या है हमारी आर्थिक नीति, ये होता है नतीजा जब एक सिलेक्टेड यानी फौज ने सेलेक्ट किया है एक शख्स को, इमरान खान को, और ये सिलेक्टेड आदमी अपने सेलेक्टर्स को खुश रखने के लिए मुल्क को तबाह कर देता है। आवाम महंगाई की सुनामी में डूब रही है, कश्‍मीर हमारे हाथ से निकल गया, तो किसे अपराधी ठहराया जाएगा, सेलेक्टर्स को या सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को?
यानी बिलावल अली भुट्टो जरदारी ने सेना पे भी निशाना साधा है और इमरान खान पे भी। यानी कुल मिलाकर इस तरह के बयानों से ये समझा जा सकता है कि पाकिस्तान के राजनेताओं की हताशा किस कदर आगे बढ़ गई है। पाकिस्तान भले ही गिदड़ भभकी देता रहे, परमाणु बम की धमकी देता रहे, या वो कहे वो कहता रहे, उसके प्राइम मिनिस्टर ये कहते रहे कि भारत के साथ वो निपटने के लिए तैयार है और हर मोर्चे पे वो तैयार है, लेकिन वहाँ के जो नेताओं के हताशा भरे बयान सामने आ रहे हैं उससे साफ पता चलता है कि कश्‍मीर को लेकर पाकिस्तान में स्थिति क्या है और पाकिस्तानी राजनेताओं की सोच क्या है। यानी अब वहाँ के राजनेता अब ये सोचने लगे हैं कि कश्‍मीर तो हाथ से निकल ही गया, अब पाक अधिकृत कश्‍मीर को कैसे बचाया जाए, PoK को कैसे बचाया जाए, कहीं ऐसा ना हो कि मोदी की टेढ़ी नज़र वहाँ के अब राजधानी पे भी पहुँच जाए और उसके बाद जो PoK है वो भी भारत अपने कब्ज़े में ना ले ले। इस तरह का Bilawal Bhutto ने बयान दर्ज किया है और आरोप लगाया है इमरान खान पे। तो इससे समझा जा सकता है कि पाकिस्तान में अभी कश्‍मीर को लेकर कितनी हताशा है और पाकिस्तानी हुकूमत, इमरान खान की सरकार किस कदर इस मोर्चे पे घिरी हुई है। फिलहाल इतना ही, नमस्कार।
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।